नमस्कार दोस्तों, वैसे तो सबको अपनी आवाज़ पसंद होती है, लेकिन फिर भी अगर आपको अपनी आवाज़ पसंद नहीं है और आप स्टोरी नरेट करना चाहते हैं या फिर किसी डॉक्यूमेंट्री के लिए वॉइस ओवर करना चाहते हैं तो चलिए एक ऐसे ai tool के बारे में बताता हूँ जो नेशनल जियोग्राफिक या फिर डिस्कवरी चैनल जैसे हाई क्वालिटी का आवाज़ जनरेट कर सकता है। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए मैं जाता हूँ गूगल पे और यहाँ पे टाइप करता हूँ eleven labs. फर्स्ट वाली लिंक पे क्लिक करता हूँ और यहाँ से मैं साइन अप कर लेता हूँ अपना गूगल अकाउंट यूज़ करके। मैंने इनका फ्री वाला प्लान सब्सक्राइब किया है, आप पेड वाला भी देख सकते हैं कि क्या दिया हुआ है उसके अंदर। इसके बाद मैं क्लिक करता हूँ यहाँ पे स्पीच synthesis पे और यहाँ पे कुछ सेटिंग दिया हुआ है। ये वाला जो सेटिंग है दिया है कि किसके आवाज़ में आपको स्टोरी जनरेट करना है या फिर कोई टेक्स्ट को स्पीच में कन्वर्ट करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि किसके वॉइस में आपको जनरेट करना है और यहाँ पे कुछ वॉइस सेटिंग दिया हुआ है, आप यहाँ पे चेंज करके देख सकते हैं कि क्या-क्या सेटिंग दिया हुआ है। यहाँ तीसरा दिया हुआ है कि किस लैंग्वेज में आपको ये टेक्स्ट को वॉइस फॉर्म में जनरेट करना है। तो हम यहाँ पे एक दो देखेंगे, तो पहले इंग्लिश वाला देखते हैं, बाद में हम हिंदी वाला भी देखेंगे कैसे ये जनरेट करता है। तो पहले हम क्लिक करते हैं इंग्लिश वाले पे और यहाँ पे हम टाइप करेंगे अपना टेक्स्ट वाला स्टोरी। तो अब वो स्टोरी कहाँ से लाए उसके लिए मैं जाता हूँ गूगल बार्ड में। ये भी एक चैट जीपीटी ही जैसा है। तो मैं यहाँ पे टाइप करता हूँ बार्ड और यहाँ पे एक कमांड टाइप करता हूँ, राइट स्टोरी ऑन ऑनेस्टी। तो मैं यहाँ पे पूरा नहीं स्टोरी कॉपी पेस्ट करूँगा, इतना ही कॉपी करता हूँ और यहाँ लाइव eleven labs में जाके पेस्ट करता हूँ। और थोड़ा स्क्रॉल करके नीचे जाएंगे तो यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा जनरेट। जनरेट हो जा भाई।
Once upon a time, there was a young boy named Peter who lived in a small village. Peter was a kind and honest boy, but he was also very poor.
चलो अब देखते हैं कि एडम हिंदी को कैसे नरेट करता है। तो उसके लिए मैं वापस से जाता हूँ गूगल बार्ड में और यहाँ पे हिंदी वाली स्टोरी को मैं लेके आता हूँ। यहाँ पे मैंने हिंदी वाला एक प्रॉम्प्ट टाइप किया है और मैं इस स्टोरी को अब थोड़ा सा ही कॉपी करूँगा और वापस से यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। पेस्ट करने के बाद यहाँ पे मैं ये पहले लैंग्वेज चेंज कर लेता हूँ और यहाँ पे मैं सेलेक्ट करूँगा हिंदी। एडम को ही सेलेक्ट रहने देते हैं और देखते हैं कि एडम हिंदी में कैसे इस स्टोरी को जनरेट करता है। तो नीचे जाके मैं यहाँ पे जनरेट पे क्लिक करूँगा। और थोड़ा वेट करते हैं, देखते हैं कि इस स्टोरी को एडम कैसे नरेट करता है हिंदी में। आप सुनेंगे तो आप भी बोलेंगे वाह कितना कमाल का टूल है ये।
एक गांव में एक बहुत ही ईमानदार लड़का रहता था। उसका नाम गणेश था। वह हमेशा सच्चाई और ईमानदारी के साथ रहता था।
तो देखा आपने ये ai tool कितना कमाल का टूल है जो किसी भी टेक्स्ट को हाई क्वालिटी वॉइस में कन्वर्ट कर देता है। तो मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। और हाँ, इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को जितना हो सके शेयर कीजिए। धन्यवाद।